जो जिंदगी गुजर गई वो तो अब लौट कर आने वाली नहीं, और जो आने वाली है न जाने वो कैसी हो, खुशियां ही खुशियां हो या फिर दुख ही दुख, परंतु जो जिंदगी चल रही है वो आपके अपने बस में है। जो दिन आप गुजार रहे हैं उसे ही पूरी जिंदगी समझकर जियो। जो लम्हा आप गुजारो उसे पूरी जिंदगी समझो। पल पल को पूरी जिंदगी समझकर गुजारो। अपने घर परिवार से प्यार करो, ना के कालू कौवे की तरह जो हर समय अपने बेटे जग्गू को मारता रहता। कोई भी बात होती वो सारा गुस्सा अपने बेटे पर निकाल देता।
गोरी, जग्गू कहाँ है?
वो नदी पर पानी पीने गया है, बस आने ही वाला होगा। लो आ गया, वो देखो मेरा जग्गू आ गया।
ये तुम्हारे पंख गीले कैसे हुए हैं? वो वो पापा जी, हम खेल रहे थे कि पानी गिर गया ऊपर।
बस इतनी सी बात पर कालू तो पास में पड़ी लाठी उठाता है और जग्गू को मारने लगता है।
पापा पंख से मारे, बस पापा पंख से मारे, पापा इसे ना मारे, पापा इसकी बहुत ज्यादा चोट लगती है।
अब बस भी कर जाए, बच्चा है, गलती हो गई, फिर नहीं ऐसा करेगा।
चुप कर जाओ, नहीं तो मैं दो लगाऊंगा तुम्हारे भी। आई बड़ी मुझे भाषण देने वाली।
फिर कालू कौवा वहां से चला जाता है।
कितनी बार कहा है शरारतें ना किया करो। मम्मा, पानी से खेलना भी कोई शरारत है? पापा तो मुझे मारने के बहाने ढूंढते हैं। किसी का पापा इतना नहीं मारता जितना मेरा पापा मुझे मारता है।
पास में ही चिड़ियों का परिवार भी रहता था जो पल पल में पूरी जिंदगी जी रहा था। वो सब एक दूसरे से बहुत प्यार करते। उनके बेटे का नाम कुकू था। पापा आज आप बैठे, मैं आपके ऊपर बैठकर छलांग लगाऊंगा।
अगर चोट लग गई तो फिर रोना नहीं।
आप भी ना हमेशा बच्चों के साथ बच्चे बन जाते हो, ऐसे चोट भी लग सकती है।
रानो, क्या हमारा बचपन लौटकर वापस आ सकता है?
नहीं कुकू के पापा, गया जमाना कब लौट कर आता है।
बस यही समझा करो कि हम अपने कुकू में अपना बचपन देख रहे हैं। जो हम ना कर सके वो हमारा कुकू करे, जो हमें ना मिल सका हमारे कुकू को मिले।
तो फिर पापा तैयार हो जाओ। कुकू ऐसे छलांग लगाता है और वो दोनों बाप बेटा नदी में गिर जाते हैं, जिन्हें देख रानो चिड़िया तो हंसे ही जा रही थी। अब बाहर आकर अपने पंख सुखा लो, नहीं तो उड़ना मुश्किल हो जाएगा। कालू कौवे को एक मीठा और पका हुआ अमरूद मिलता है।
ये अमरूद तो बहुत मीठा होगा, मैं इसे घर जाकर मज़े से खाऊँगा।
फिर वो कौवा अमरूद लेकर अपने घर को उड़ता है। वो अभी नदी से गुजर रहा था कि अचानक से वो अमरूद उस कौवे की चोंच से गिर जाता है। कौवा वो अमरूद पकड़ने की पूरी कोशिश करता है, परंतु वो नहीं कर पाता और वो नाराज़ होकर चला जाता है। वो घर पहुँच जाता है। वो तो बहुत गुस्से में था।
आगे आप
कुछ खाने को नहीं लाए?
आ जाओ, खा लो, मुझे ही खा लो।
ऐसा क्या कह दिया मैंने जो आप इतना गुस्से हो रहे हैं? वो तो अपने नदी में गिरने वाले अमरूद का गुस्सा अपने परिवार पर निकाल रहा था।
ये घोंसला यहाँ से कैसे टूट गया?
जग्गू खेल रहा था और पंख लग गया जग्गू का। इसी बात पर कालू तो फिर से लाठी उठा लेता है।
पापा माफ़ कर दें, मैं बना दूँगा घोंसला।
कालू कौवा जग्गू की एक नहीं सुनता, वो तो बस मारता ही जाता है। शर्म करो कालू, क्या हुआ है जो इतना मार रहे हो मासूम बच्चे को? क्या कर दिया है इसने?
जाओ चिड़िया, अपना काम करो, तुम कौन होती हो? आज फिर इसका अमरूद गिर गया होगा नदी में। बाहर का जो भी गुस्सा हो अपने घर आकर ही उतारता है ये काला कौवा।
फिर वो चिड़िया और उसका परिवार वहाँ से चले जाते हैं।
न जाने आपको क्या हो जाता है, हर समय जग्गू को मारते रहते हो, कभी प्यार भी कर लिया करो, वो छोटा है, अभी उसके खेलने के दिन हैं। मुझे कुछ पता नहीं चलता, मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। मम्मा, मम्मा मेरे पंख में दर्द हो रहा है।
जग्गू सो जाओ, मैं कल बुलबुल आंटी से दवा ला दूँगी तुम्हें।
चुप करके सो जाओ वरना एक लगाऊँगा।
फिर आधी रात हो जाती है, वो सब सो जाते हैं। रात को जग्गू उठता है और वो अपने घर से निकलता है। वो तो अपने पिता के डर से घर से भाग जाता है। वो छोटा था, उसे अभी तो जंगल की अच्छे से जानकारी ना थी। वो उड़ता उड़ता दूर निकल जाता है और फिर वो थक जाता है और जाकर एक पेड़ पर बैठ जाता है। रात में चाँद की रोशनी थी, इसलिए ज़्यादा अंधेरा तो ना था, परंतु वो बहुत डर रहा था। फिर बैठे-बैठे वो रोने लग जाता है।
सबके पापा इतना प्यार करते हैं, कुकू के पापा ने कभी भी कुकू को नहीं मारा, और एक मेरे पापा हैं कि जब भी बाहर से आते हैं, आते ही मुझे मारना शुरू कर देते हैं।
वो रोए जा रहा था और खुद से बातें किए जा रहा था। मम्मा, मम्मा उठे, मम्मा किसी के रोने की आवाज़ आ रही है। मम्मा इस समय कौन रो रहा है?
मम्मा, मम्मा आप भी मुझे पापा से नहीं बचाती, मम्मा आप भी मेरा साथ नहीं देती।
देखे मेरे पंख में कैसे दर्द हो रहा है।
आकाश उठें, आप मेरे साथ चलें। देखें तो ये रोने की आवाज़ें कहाँ से आ रही हैं।
ये तो कोई हमारे घर के पास ही रो रहा है।
और फिर कुकू की मम्मा और पापा उस आवाज़ की दिशा में जाते हैं। वो जैसे ही थोड़ा दूर जाते हैं, उन्हें एक पेड़ पर जग्गू बैठा दिखता है। वो तुरंत उसके पास जाते हैं। जग्गू, मेरे बच्चे, आप इस समय यहाँ, आप यहाँ क्या कर रहे हैं?
और जग्गू बेटा, आप रो क्यों रहे हैं? मुझे मुझे पापा ने बहुत मारा। वो बाहर से गुस्से में आए और मुझे मारना शुरू कर दिया। मुझे पापा की मार से बहुत डर लगता है, मैं इसलिए घर से आ गया हूँ।
कुकू के पापा, मुझे तो लग रहा है जग्गू घर से भाग आया है। अगर ऐसे इसे छोड़ा तो कुछ भी हो सकता है, ये कहीं दूर भी जा सकता है। हम इसे अपने घर ले जाते हैं।
जग्गू बेटा, आप हमारे साथ हमारे घर चलें और हमारे घर में कुकू के साथ ही रहना। और फिर सुबह पापा मेरा दूसरा पंख भी तोड़ देंगे। मैं पापा के सामने नहीं जाना चाहता, मुझे पापा बहुत मारते हैं।
बेटा, आप हमारे साथ चलें, हम आपसे वादा करते हैं कि फिर कभी आपके पापा आपको नहीं मारेंगे। फिर ये सुनकर जग्गू छोटा कौवा चिड़िया के साथ चला जाता है। दूसरे रोज कुकू की मम्मा अपने पति से कहती है, आकाश, अगर आपसे गोरी या कालू कौवा जग्गू के बारे में पूछे तो उन्हें ये ना बताना कि वो हमारे घर में है। देखते हैं कालू अब क्या करता है।
कालू जी उठें, जल्दी उठें, हमारा बेटा जग्गू नहीं है। जग्गू ना जाने कहाँ चला गया है। क्या जग्गू कहाँ जा सकता है? रात को तो घोंसले में ही सोया था। मैं कहती थी ना आपसे कि मेरे बेटे को इतना ना मारा करें, अब ना जाने मेरा बेटा कहाँ चला गया है। जग्गू, ये क्या कर दिया बेटा तुमने? मुझे पता होता तो मैं कभी ना मारता, मैं प्यार करता तुमसे। अब मैं अपना बेटा कहाँ से लूं? चलो कालू, हम कहीं देखते हैं, कहीं हमारा जग्गू पहाड़ों की तरफ ना चला गया हो, वहाँ तो बहुत जालम चीलें रहती हैं। नहीं गोरी, ऐसा नहीं हो सकता। अगर मेरे जग्गू को कुछ हुआ तो मैं भी मर जाऊंगा।
फिर वो दोनों घर से निकलते हैं। रानो चिड़िया और उसका पति अपने घर के बाहर ही बैठे हुए थे। वो कौवे सीधे उनके पास चले जाते हैं।
चिड़िया, मेरा जग्गू घर से भाग गया है, पता नहीं वो जिंदा है या मर गया। हमने कभी प्यार नहीं किया था अपने बेटे से।
देखा कालू, मैंने कहा था ना कि क्यों कारोबार का सारा गुस्सा अपने बेटे पर निकालते हो। अब जो रो रहे हो तो पहले ही थोड़ा सोचा होता।
चिड़िया, मैं भूला हुआ था, मैं बहुत गलत करता था जो छोटी छोटी बातों पर अपने बेटे को मारता था। अगर मेरा बेटा मुझे मिल जाए तो मैं अब कभी अपने बेटे को नहीं मारूंगा। मैं खेला करूंगा अपने बेटे से, अपने साथ नदी पर लेकर जाया करूंगा। मम्मा पापा अपने बच्चों को डांट जरूर लेते हैं, मार भी लेते हैं, परंतु कालू तुम तो पागल हो जाते थे। ऐसे मारते थे अपने बेटे को जैसे इंसान लड़कर एक दूसरे को मारते हैं।
अच्छा अब चुप कर जाओ दोनों और मुझे वचन दो कि फिर कभी जग्गू को ऐसे नहीं मारोगे। फिर मैं बताती हूँ कि जग्गू कहाँ है। ये सुनकर तो कालू और भी रोने लग जाता है।
चिड़िया, एक बार मुझे मेरे बेटे के पास ले जाओ, मैं अब अपने बेटे से बहुत प्यार किया करूँगा। अब मुझे पता चल गया है कि बच्चों को मार के साथ साथ प्यार की भी जरूरत होती है, जो मैंने कभी भी अपने जग्गू से नहीं किया था।
फिर चिड़िया जग्गू को अपने घर से बाहर लाती है। कालू अपने बेटे को अपने गले से लगा लेता है।
पापा जी, आप चुप कर जाएं और मुझे मार भी लिया करें, बस वो बड़ी वाली लाठी से ना मारा करें, उससे बहुत दर्द होता है, अपने पंखों से मार लिया करें।
ये सुनकर कालू बहुत शर्मिंदा था और फिर अपने बेटे को बहुत प्यार से रखता है और फिर वो सब पल पल में पूरी जिंदगी जीते हैं। जंगल में काफ़ी अरसे से सूखे का मौसम चल रहा था। सब पक्षी ही बहुत परेशान थे क्योंकि जंगल में दाने की कमी तो थी ही, साथ में पानी की कमी भी बहुत ज़्यादा हो चुकी थी। नदी में बस थोड़ा सा पानी ही बाकी बचा था, जिससे मुश्किल से दो दिन ही और गुजरते। रानो चिड़िया नदी पर पानी पीने जाती है, लेकिन जब वहां पहुंचती है तो वहां पर एक खौफनाक सांप बैठा हुआ था। रानो चिड़िया चौंक जाती है। आप यहाँ क्यों बैठे हैं? अगर आपने पानी पी लिया है तो प्लीज यहाँ से चले जाएं।
क्यों? मैं क्यों चला जाऊं? ये नदी मेरी है और इसका सारा पानी भी सिर्फ मेरा है। और ये देखो, मैंने अपनी बिल भी इधर ही बना ली है। अब अगर किसी पक्षी ने यहाँ आने की कोशिश की तो मैं उसे छोड़ूंगा नहीं। वैसे भी मुझे भूख भी बहुत लगी हुई है। सड़े हुए चूहे खा खा कर मेरा मन उकता गया है। अब मन करता है कि कोई ताजा ताजा नरम मांस खाऊं।
ऐसे कहते ही सांप रानो चिड़िया की तरफ बढ़ता है। रानो चिड़िया वहां से जल्दी से उड़ जाती है।
हा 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 हा, डर गई बेचारी चिड़िया। अब मजा आएगा सब पक्षियों को डराने का। अब मैं इनको डरा कर इनसे अपने सारे काम करवाया करूंगा। इन्हें कौन सा पता चलना है कि मैं बूढ़ा हो चुका हूँ और मेरी नजर भी बहुत कमजोर हो चुकी है और अब मुझ में ताकत भी नहीं है कि मैं किसी का शिकार कर सकूं।
रानो चिड़िया बेचारी घबराकर सब पक्षियों को इकट्ठा करती है और उन्हें सांप के बारे में सब बताती है।
मुझे तो बहुत डर लगता है सांपों से, मैं तो नदी की तरफ बिल्कुल नहीं जाऊंगा।
तो पानी कहाँ से पियोगे?
हाँ यार, मुझे तो प्यास भी बहुत लगी हुई है। हम सब ऐसा करते हैं, साथ वाले जंगल में चले जाते हैं।
उस जंगल के उल्लुओं के बारे में पता है ना सबको, कितने जालिम हैं। मुझे पूरा विश्वास है कि एक दो दिन में बारिश आ जाएगी और हमारी सारी मुश्किलें दूर हो जाएंगी। और वैसे भी अभी हमारा प्रवास करने का समय नहीं आया। दो महीने बाद जब बर्फबारी शुरू होगी तब हम जाएंगे अपने अपने घरों को छोड़कर पश्चिम वाले जंगल में। अभी हम सबको सोचकर कोई हल निकालना होगा।
हम ऐसा करते हैं, सब मिलकर जाते हैं उस सांप के पास और उसकी मिन्नत करते हैं कि वो हमें पानी पीने दे।
ऐसे सब पक्षी नदी की तरफ चले जाते हैं। सांप जी, हम आपसे एक बात करने आए हैं।
तुम फिर आ गई, मैं अब तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। नहीं जी, हम तो आपके पास एक आवेदन लेकर आए हैं। ये अपने साथ और किसको ले आई हो?
हम सब इसी जंगल में रहते हैं और पानी भी इसी नदी से पीते हैं। आप हमारे साथ इतना जुल्म ना करें, हमें पानी पीने दें।
लगता है ये चिड़िया की बच्ची अपने साथ ज्यादा पक्षियों को लेकर आई है।
सांप मन ही मन में ऐसा सोचता है।
पानी के बदले में तुम मुझे क्या दोगे?
सांप भाईजान, हम आपको क्या दे सकते हैं? हम तो खुद बहुत मुश्किल से गुजारा करते हैं।
तो फिर पानी को भी भूल जाओ।
आप हमसे क्या लेना चाहते हैं?
दो चार अंडे दे जाया करो रोज और पानी ले जाया करो।
अभी हम इतने जालिम नहीं हैं कि पानी के बदले अपने बच्चे ही तुम्हें खिला दें।
तो फिर जाते हो कि मैं आऊं तुम्हारे पास?
सब पक्षी ही डर कर उड़ जाते हैं। अब हम क्या करेंगे? दाने के बगैर तो हम एक आध दिन गुजार ही सकते हैं, लेकिन पानी के बगैर तो एक दिन गुजारना भी मुश्किल होगा।
तुम सबने एक बात नोट की?
अब कौन सी बात नोट कर ली तुमने?
अगरचे मैं कोई काम नहीं करता, लेकिन जितना दिमाग तुम सब में मेरा काम करता है उतना किसी का नहीं करता।
कौवे भैया, अब बताओ भी क्या बात है?
वो सांप जो है ना, वो बूढ़ा हो चुका है और उसकी नजर भी ठीक नहीं है। वो हम सबको सिर्फ डरा रहा है।
लेकिन तुम ये सब पूरे विश्वास से कैसे कह सकते हो?
अच्छा, अगर वो सांप बिल्कुल ठीक होता तो सोचो वो हमारे घोंसलों तक खुद नहीं आ सकता। उसे क्या जरूरत पड़ी है कि वो हमें ऐसे कहे कि हम उसे अंडे ला कर दें। वो सिर्फ हमें बेवकूफ बना रहा है। अच्छा, अगर मेरी बात पर विश्वास नहीं है तो जाकर खुद आजमा लो। तुम जाकर बस बोले बगैर पानी पीना और आ जाना। अगर तुम सब डर रहे हो तो चलो मेरे साथ, मैं तुम्हें दिखाता हूँ।
और कौवा सब पक्षियों को साथ लेकर चला जाता है। उन सबको एक पेड़ पर बैठाकर कालू कौवा खुद आहिस्ता आहिस्ता जाता है और पानी पीकर आ जाता है। ये कालू तो बहुत जीनियस है। सब पक्षी बोले बगैर बारी बारी पानी पीते हैं और वहां से चले जाते हैं। ऐसे ही दो दिन और गुजर जाते हैं। सांप भी बहुत परेशान था कि पक्षी दोबारा क्यों नहीं आए।
आज तो भूख भी बहुत लगी है, क्या करूं?
अभी सांप ये सोच ही रहा था कि तेज हवा हो जाती है और नदी में भी देखते ही देखते पानी भरने लगता है।
अब कहाँ जाऊँ, मुझे तो नजर भी ठीक नहीं आता।
दूसरी तरफ सब पक्षी ही बहुत खुश थे, सब ही बारिश के मजे ले रहे थे। कौवे भैया, अब बारिश तो हो गई है और दाना पानी की भी कोई कमी नहीं रहेगी, लेकिन अब हमें उस सांप का भी कुछ करना होगा। हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, सांप उनको नुकसान भी पहुंचा सकता है।
रानो चिड़िया, एक बार जाकर देखता हूँ कि इतनी तेज बारिश में वो बूढ़ा सांप क्या कर रहा है।
और कालू कौवा नदी की तरफ चला जाता है। जब कालू कौवा वहां पहुंचता है तो देखता है कि सांप थोड़ी ऊंची जगह पर बैठा था।
बूढ़े सांप, मेरी बात ध्यान से सुन लो, अपनी ड्रामेबाजी बंद करो और हमारे जंगल से निकल जाओ। अगर तुम सांप हो तो मैं भी कालू कौवा हूँ। अगर तुम्हारा जंगल में खौफ है तो मेरी शैतानी के चर्चे भी दूर दूर तक हैं। तुम क्या समझते हो कि तुम हमें बेवकूफ बनाओगे और हम बन जाएंगे? मुझे सब पता है कि तुम बूढ़े भी हो और कमजोर भी। अगर अपनी जिंदगी चाहते हो तो चले जाओ यहाँ से। ये ना हो कि मैं अपनी आई पर आ जाऊं और तुम्हें भागने का रास्ता ही ना मिले। अगर तुम्हें मेरे बारे में पता चल ही चुका है तो मेरी बात भी सुन लो। मैं बहुत दुखी हूँ, पूरे सौ बच्चों को पाला है मैंने, और जब मैं बूढ़ा हो गया तो वही बच्चे मुझे मारने के प्रोग्राम बनाने लगे। मैं तो गिरता पड़ता अपनी जान बचाकर भागा हूँ वहां से। तुम पक्षी बहुत अच्छे होते हो, प्लीज मुझे अपने जंगल में रहने दो। मुझसे तो आप सबको कोई खतरा भी नहीं है।
सांप अपनी दुख भरी कहानी बताता है और कालू कौवे का दिल भी नरम पड़ जाता है।
यहाँ तो बारिश की वजह से बहुत पानी आ गया है, तुम मुझे अपने साथ ही ले जाओ, मैं किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा।
और कौवा उसकी बातों में आ जाता है और उसे अपने साथ लेकर चला जाता है। कालू कौवे, तुम इस सांप को अपने साथ लेकर क्यों आ गए? ये कौन सी दुश्मनी ले रहे हो हमसे?
यार तोते, ये सांप बेचारा बहुत दुखी है।
और उसके बाद कौवा सारी बात पक्षियों को बताता है। इसने कहा और तुमने इसकी बात मान ली, अगर किसी को नुकसान पहुंचा तो इसके जिम्मेदार तुम ही होगे। और सब पक्षी अपने अपने घरों को चले जाते हैं। सारी रात बारिश होने के बाद अगली सुबह बहुत चमकदार थी। सब पक्षी ही चहचहा रहे थे। सांप का मुंह तो पक्षियों को देखकर पानी से भरा हुआ था।
सांप जी, हम जरा दाने की तलाश में जा रहे हैं, आपके लिए भी ले आएंगे। हम तो बस आपको दाना और कोई फल वगैरह ही दे सकते हैं। इस उम्र में यही मिल जाए तो वही बहुत है। तुम जाओ, मैं तुम्हारा इंतजार करता हूँ।
सब पक्षी चले जाते हैं।
मुझे ये ताजा ताजा अंडों की खुशबू आ रही है। लगता है कि पास ही में किसी पेड़ पर किसी पक्षी के अंडे पड़े हैं। अब मुझसे और बर्दाश्त नहीं हो रहा। मैं तो सांप हूँ, ये पागल पक्षी इतना भी नहीं समझते कि मैं दाने पर कैसे गुजारा कर सकता हूँ।
यही सोचकर वो सांप आहिस्ता आहिस्ता उस पेड़ पर चढ़ना शुरू कर देता है जिस पर बुलबुल का घोंसला था और उसमें बुलबुल के अंडे पड़े हुए थे। अभी वो अंडे खाने ही लगता है कि पीछे से कौवा आकर उसे उठाकर पेड़ से नीचे फेंकता है।
हाय, मैं मर गया।
तुम मर ही जाओ तो अच्छा है। मैंने तुम्हारे साथ नेकी की और तुमने उसका ये बदला दिया। वो तो शुक्र है कि मैं समय पर आ गया, वरना मैं बुलबुल को क्या मुंह दिखाता। तुम्हारे बच्चे तुम्हें खा ही जाते तो अच्छा था।
सांप बूढ़ा और कमजोर तो पहले ही था, नीचे गिरने की वजह से थोड़ी ही देर में वो मर जाता है। बाकी सब पक्षी भी आ जाते हैं। ये सांप को क्या हुआ? ये तो मरा हुआ लग रहा है।
हाँ, ये मर गया है।
और कौवा सांप को अपने पंजों में उठाकर उसे दूर कहीं फेंकने चला जाता है।
इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि उम्र का कोई हिस्सा भी हो, प्रकृति कभी नहीं बदलती।